नवयुग क्रांतिकारी संगठन आए हुए हैं। चलिए इनसे बातें करते हैं। बताएँ क्या कहना चाहते हैं आप?
हेलो, कैसे हो?
जी, बढ़िया है।
सर एक बात बताइए,
बोलिए।
आपका विरोध ईश्वर के खिलाफ है या ब्राह्मणवाद के?
मेरा विरोध जो है ना सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ है।
तो फिर ईश्वर को क्यों नकारते हो?
हाँ, तो ईश्वर ही तो असली जन्मदाता है ना, सबसे बड़ा जन्मदाता तो वही है।
कुरीतियों का।
कुरीतियों का तो सबसे बड़ा जन्मदाता वही है ना। आप देखिए ना सारे अपने धर्म ग्रंथ पढ़ लीजिए और कौन है?
ईश्वर। जी।
भैया आपका ईश्वर जो है, आपके धर्म ग्रंथ जो है, इतने साल से हज़ार साल, 2000 जितने साल से आप कहते हो, उतने साल से आपका ईश्वर जो है धर्म ग्रंथ तो बँटवा रहा है ब्राह्मणों से और जो है खुद नहीं आ रहा कभी कहने के लिए कि बेटा तुम लोग जो पानी पीने से रोक दिए हो, इससे पीने से रोक दिए हो, उससे पीने से रोक दिए हो, तो ये हमारी काम नहीं है, ये तुम लोगों का पर्सनल आंकड़ा है, क्यों नहीं आया बताने के लिए?
जी। जी।
मंदिर में जब घुसने से शूद्रों को रोका गया, तो क्यों नहीं आया अवतार लेके, बचाने के लिए कि अबे ये तुम लोगों की पर्सनल चीज़ है, ये हमारी नहीं है, ये किताब-विताब मेरी नहीं है, क्यों नहीं आया कहने के लिए एक बार भी? किसी शूद्र से आके एक बार कहा उसने? नहीं कहा ना, तो ये उसकी गलती है ना, हम तो मानते हैं कि ईश्वर जो है सबसे बड़ा दानव व्यक्ति है।
उसकी गलती नहीं नहीं, ये धरती इंसानों की है, यहाँ इंसानों के नियम चलेंगे, उसकी क्या गलती है?
नहीं ईश्वर किसकी गलती? हुँ, हुँ, हुँ। किसकी क्या गलती है?
ये धरती इंसानों की है, धरती इंसानों की है।
हाँ, तो आप तो आप साबित कर दो फिर ईश्वर को कि उस कैसे सही है।
अच्छा एक बात बताओ, महापुरुषों को तो मानते होगे अपने, जो हमारे भारतीय महापुरुष हैं, आप उनको मानते हो?
हुँ, बताओ, हम सुनेंगे बताओ। ईश्वर को आपको प्रूफ करना है ना, तो आप ईश्वर को प्रूफ करो, बाकी बात पर हम बाद में देख लेंगे।
अरे अच्छा, नहीं मैं प्रूफ नहीं कर रहा, जो मैं पूछ रहा हूँ, आप भारतीय महापुरुषों को मानते हो जो भारतीय महापुरुष है?
हुँ। हुँ। देखिए, किसी के मानने या ना मानने से मेरी कोई भी गोटी कहीं नहीं रुकने वाली है। आपको जो अपनी बात कहनी है आप मेरी बात सुनो, आपको जो भी बात कहनी है आप कह सकते हो।
हाँ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ। जी।
आपका क्या विरोध है? आपका क्या लगता है कि अ, ब्राह्मणवाद का विरोध करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
मुझे नहीं लगता कि ब्राह्मणवाद का विरोध करो या ना करो, चाहे आप ईश्वर को मानो या ना मानो। जो मैं आपसे पूछ रही बताओ आप, जो भारतीय महापुरुष हैं, जो
नहीं, मैं जो पूछ मैं जो पूछ रहा हूँ मैं जो पूछ रहा हूँ वो उसका आप जवाब नहीं दे रहे हो, आप भाग क्यों रहे हो आप ये बताओ पहले? म- आपने जो 3 प्रश्न मुझसे रुक जाओ, आपने मुझसे 2 प्रश्न पूछे कि आप ईश्वर का विरोध है या ब्राह्मणवाद का, मैंने जवाब दे दिया।
नहीं, मैं हार नहीं रहा हूँ।
वही चीज़ मैं आपसे पूछ रहा हूँ तो आपको भी जवाब देना पड़ेगा ना। ऐसे नहीं होता कि आप जो है अ, भागने लगो उस चीज़ से। आप बताओ पहले कि आप जो है ईश्वर का विरोध करने में क्या आपको परेशानी है और ब्राह्मणवाद का विरोध करने पर आपको क्या तकलीफ है? और सामाजिक कुरीतियों को विरोध करने पर आपको क्या तकलीफ है? बताएँ पहले ये तीनों पॉइंट क्लियर करें।
सामाजिक सामाजिक कुरीतियों का विरोध होना चाहिए, ठीक है। ब्राह्मणवाद में जो कुरीतियां हैं, अगर ब्राह्मणवाद देश के लिए या देश मानवता के लिए हानिकारक है तो उसका विरोध हो, ठीक है।
हुँ। हुँ। अच्छा हानिकारक नहीं है क्या?
लेकिन ईश्वर नहीं, हाँ देखो ज- वो अपनी अपनी समझ है।
ब्राह्मणवाद देश के लिए हानिकारक नहीं है क्या? अच्छा, आप ब्राह्मण हैं क्या?
बिल नहीं, मैं ब्राह्मण नहीं हूँ।
आपने अभी कहा ना बिल्कुल।
मैं ब्राह्मण नहीं हूँ।
अभी तो आपने अच्छा आपकी शादी आपके यहाँ शादी किसमें होती है?
हमारे यहाँ शादी एससी में होती है।
अच्छा, अच्छा, आप अपने को दलित कहते हो।
जी बिल्कुल।
मतलब आप दलित हो, यही कहना चाह रहे हो ना?
हाँ बिल्कुल दलित।
नहीं, आप दलित ही हो ना, यही कहना चाहते हो ना?
हाँ बिल्कुल दलित है।
अब बताओ आगे क्या कहना चाहते हो?
हाँ ठीक है।
झूठ मत बोलना अब बीच में बीच में ऐसा ना हो कि आप ब्राह्मण निकल आओ और दलित बन के आ जाओ, बहुत सारे लोग यहाँ पे पहुँच जाते हैं।
तो मैं
रहते कभी ब्राह्मण हैं, कभी बन के आ जाएँगे, वैश्य बन के आ जाएँगे, कभी पिछड़ा बन के आ जाएँगे, कभी जो है दलित बन के आ जाएँगे। उस चक्कर में गोटी ना फँसाना आप।
कोई नहीं, कोई बिल्कुल नहीं फंसेगी।
ठीक है ना? हाँ।
हाँ बिल्कुल नहीं फंसेगी।
हाँ, चलिए अब बताओ।
अच्छा, मुझे
अब ये बताओ मुझे कि ब्राह्मणवाद के विरोध पे आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है?
मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है ब्राह्मणवाद से। अच्छा, ये जो थे, जो चाणक्य थे, चाणक्य।
हुँ। अच्छा, आपको प्रॉब्लम नहीं आ रही है। आपको ब्राह्मणवाद से प्रॉब्लम नहीं है, तो दलित समुदाय को ब्राह्मणवाद से क्यों प्रॉब्लम है?
हम्म। मुझे किससे?
दलित समाज को ब्राह्मणवाद से क्यों प्रॉब्लम बाबा साहब को क्यों प्रॉब्लम थी अ, ब्राह्मणवाद से?
क्योंकि सम्मान नहीं मिल पा रहा था ना लोगों को।
अब मिल गया है क्या सम्मान?
हम अभी भी अभी भी अधूरा है अभी।
तो क्यों नहीं विरोध होना चाहिए ब्राह्मणवाद का फिर? तो ब्राह्मणवाद का विरोध क्यों नहीं होना चाहिए?
मैंने क्या कहा, आप कुरीतियों के खिलाफ, आप कुरीतियों के खिलाफ लड़ो।
मैं पूछ रहा हूँ कि आप कुरीतियों के खिलाफ भी लड़ेंगे, ब्राह्मणवाद के भी खिलाफ लड़ेंगे।
हाँ बिल्कुल।
क्योंकि कुरीतियाँ आ कहाँ से रही हैं?
ये इंसानों की सोच से जन्म ले रही है, ब्राह्मणवाद से निकल के नहीं आ रही।
सोच से जन्म ले रही है ना? अच्छा चलिए ये स्क्रीन दिखाया है मैंने थोड़ा पढ़िए तो ये क्या लिखा हुआ है?
क्या?
पढ़िए तो ये किसकी सोच है? ये पढ़िए क्या लिखा हुआ है?
लोगों को नीच और अछूत मानने से मुक्ति नहीं पा सके। शूद्रों जो आज के अनुसूचित जनजातियां, अनुसूचित कबूली और पिछड़ी श्रेणियों है के विषय में शंकर के विचार इससे भी ज्यादा बीत ज्यादा गए बीते हैं। अपने भाष्य में उन्होंने
आपकी साउंड चली गई।
हाँ, शूद्र को न वेद सुनने का अधिकार है न पढ़ने का, न उसके अर्थ समझने का अधिकार है और न उसके अनुसार अनुष्ठान यज्ञ आदि करने का। यदि वह शूद्र वेद पढ़ने वालों के पास जाकर उसे वेद को सुन ले तो उसके दोनों कानों में सीसा और लाख पिघला कर भर देनी चाहिए। शूद्र चलता फिरता शमशान होता है, अतः उसके समीप वेद वेद नहीं पढ़ना चाहिए। वेद का उच्चारण करने पर शूद्र की जीभ काट देनी चाहिए और वेद को सुनकर कंठस्थ कर लेने पर उसका शरीर चीर देना चाहिए। शूद्र को ज्ञान दे ज्ञान नहीं देना चाहिए। जी।
पढ़ लिए ना? अब आप मुझे ये बताओ कि भारत के जितने मंदिर हैं, जो टॉप के जो मंदिर हैं, आप मेरी बात सुन पा रहे हो?
हेलो। जी जी जी।
हाँ।
जी
हाँ, उसके जो हेड हैं, जितने भारत के टॉप के मंदिर हैं, उसके जो हेड हैं, वो शंकराचार्य हैं। वो शंकराचार्य जो है वो ब्राह्मण होते हैं।
बिल्कुल।
होते हैं कि नहीं होते हैं?
हाँ जी, ब्राह्मण होते हैं, बिल्कुल होते हैं।
ब्राह्मण होते हैं। तो वो ब्राह्मण को किसने हक दे दिया किसने उसको हक दे दिया कि शूद्रों के कान में वो शीशा पिघला के डाल देगा?
बिल्कुल होते हैं।
और वो जो है वेद अगर मान लीजिए वो पढ़ रहा है, बगल से कहीं से गुज़र गया कोई अ, एससी, एसटी, ओबीसी गुज़र गया, तो उसके कान में वो शीशा पिघला के डाल देगा? उसकी जीभ काट लेगा।
अच्छा, आपने जो ये पेज शेयर करा है, ये ब्रह्मसूत्र पर शंकर शंकर भाष्य इससे है किसी से?
हाँ, हाँ, पेज शेयर किया बताइए। हुँ। हुँ। हाँ, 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 उसी पे है।
ये ब्रह्मसूत्र पर शंकर भाष्य ये है, या वेदों, या जो हमारे चारों वेद हैं, या उन वेदों से है ये?
हाँ, हाँ, वहीं पे है, वहीं। आपको तो वेद पढ़ने का अधिकार ही नहीं है, आप कहाँ से वेद के विद्वान पहुँच गए? शूद्र को वेद पढ़ने का कहाँ अधिकार?
नहीं, मैं किस मैं किसने कहा शु- शूद्र कौन?
यही यही तो मैं पूछ रहा हूँ, ये तो लिख रहा है ना यहाँ पे, यही तो बोल रहा है। रु- 1 मिनट रुक जाइए। भारत में आज का जो ब्राह्मण धर्म है, उसका शुरुआत करने वाला ये शंकराचार्य है।
जी। हम्म।
शंकराचार्य से पहले कौन आपके वेदों को जानता था?
हम्म।
आपको एक भी नाम याद है, कौन वेद को जानता था शंकराचार्य से पहले?
कौन नहीं जानता था?
हाँ, तो बताइए ना वही, वही तो पूछ रहा हूँ मैं, बताइए थोड़ा-सा।
हम्म।
शंकराचार्य से पहले वेद कौन जानता था?
यही तो।
एक भी थोड़ा नाम बताइए तो जो ऑथेंटिक हो, जिसके सबूत मिले हों, बताइए।
अच्छा, जिसके सबूत मिले हों।
बताइए मुझे। हुँ, जिसके सबूत जो ऑथेंटिक।
ऐसे ऐसे तो कोई नहीं है कि शंक- शंकराचार्य के बाद ही ज्यादातर लाइट में आए वेद।
हाँ, तो वही तो मैं पूछ रहा हूँ ना, इसलिए तो कह रहा हूँ कि ये आपका फाउंडर है। जब वो फाउंडर है, वो कह रहा है कि वेद पढ़ने का तो शूद्र को अधिकार नहीं है। आप बोल रहे हैं आपके 4 वेद में क्या कहा था? आपकी गोटी फँस जाएगी, आप जो दलित बन के आए हो ना, बीच में आपकी गोटी ज़रूर फँस जाएगी।
हम्म, नहीं, मैं मैं आप भी कह रहा हूँ, मैं मैं जो मैं बिलोंग करता हूँ, मैं एससी से बिलोंग करता हूँ।
या तो आप शुरू में कह देते कि आप ब्राह्मण हो। अरे! शूद्र को कभी वेद पढ़ने का अधिकार नहीं 1 मिनट रुक जाइए। हाँ, आप कभी चारों वेद पढ़े हो?
मैं पढ़ा हूँ।
पढ़े हो चारों वेद?
कुछ पढ़ा हूँ, ज्यादा नहीं पढ़ा, कुछ कुछ उनके कुछ, हाँ कुछ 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 पार्ट पढ़ा हूँ, कुछ कुछ पार्ट, हाँ।
अच्छा। आप आप कितनी पुस्तकों अच्छा, तो थोड़ा-सा दिखा देता हूँ, वो भी दिखा देता हूँ वेद।
कहीं कहीं से थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ। हम्म, हेलो।
हाँ, हाँ, वो भी दिखा देता हूँ ना अभी 1 मिनट। वेद आप पढ़े हो, किसका भाष्य पढ़े हो ये भी आप बता दो?
मैंने तो इस पे ये जो वो पीडीएफ निकलता है गूगल पे, वही पढ़े है।
नहीं, पीडीएफ आपको तो अधिकार ही नहीं था ना, शंकराचार्य ने तो आपको सीसा पिघला के डाल रहा था। ये तो आधुनिक भारत बाबा साहब की देन है कि आपको पढ़ने का अधिकार मिला।
अच्छा।
आपको जो संस्कृत पढ़ने का अधिकार था कहाँ पे?
शूद्र। अच्छा।
संस्कृत पढ़ने का अधिकार तो आपको था नहीं, वो तो बाबा साहब के कारण मिला है। ये बात आप मानते हो कि नहीं मानते हो?
अच्छा, जो उस समय का जो समय था, वो वो जो थे जो, नहीं, बाबा साहब से पहले भी टाइम था।
मैं पूछ रहा हूँ ये बात मानते हो कि नहीं मानते हो?
वो तो अच्छा, ये जो चाणक्य, इसको चंद्रगुप्त को और सम्राट अशोक को क्या ना क्या कहा जाता है, लोग तो इन्हें भी शूद्र कहते हैं।
हुँ, बताइए कौन पढ़ता था? किसका नाम लिया आपने?
चंद्रगुप्त और सम्राट अशोक को भी शूद्र कहते हैं लोग।
सम्राट अशोक का, चंद्रगुप्त का नाम भारत में कब पता चला?
हम्म।
पता चला लोगों को कि भारत में चंद्रगुप्त और सम्राट अशोक नाम का कोई है?
कब पता चला?
हुँ, ये पूछ रहा हूँ मैं, कब पता चला?
नहीं, कब पता चला, ये तो इतिहास है लिखा हुआ है, पता हुआ क्या चलना है इसमें।
हाँ, तो यही तो पूछ रहा हूँ ना, आपको भी तो पता होगा ना कि भारतीयों को चंद्रगुप्त का और अशोक के बारे में कब पता चला?
हाँ जी, बत, आप बताओ।
आपको नहीं पता है? जिसने आपको बताया होगा, इतना सारा ज्ञान दिया होगा, उसने बताया होगा ना कि भारत में चंद्रगुप्त को और अशोक का इतिहास कब से आया है? अ, किसने खोजा है?
नहीं, मैं
अच्छा च अशोक का इंस्क्रिप्शन पहली बार कब पढ़ा गया?
नहीं, मुझे तो इस बारे में नहीं पता, लेकिन मैंने जो मैं बता रहा हूँ कि भाई जो जो चाणक्य जो चाणक्य थे, चाणक्य थे।
अ, बताइए, ये भी ये भी नहीं पता आपको? आप नहीं, चाणक्य अरे! चाणक्य होंगे तब तो सही। अभी पहले ये तो आप क्लियर कर लो ना कि अशोक का इतिहास कब से आया है, तब तो चाणक्य आएगा ना। अशोक और चंद्रगुप्त आएँगे तब तो चाणक्य आएगा ना।
अच्छा अस-
जब मान लीजिए कि उन्हीं के पता नहीं चलेगा तो ये चाणक्य कहाँ से आ जाएगा?
नहीं, चंद्रगुप्त के एविडेंस नहीं है?
अब वही तो पूछ रहा हूँ ना कि आप जो है इनका एविडेंस भारत को कब पता चला?
कब पता चला इनका एविडेंस?
भारत भारत में चाणक्य की चाणक्य की पहली जो किताब है भारत में कब आई है, ये पता चला है आपको?
मैंने तो केवल पढ़ा पढ़ा है इनके बारे में।
कब आई है?
नहीं, इस बारे में तो नहीं पता।
नहीं पता है, मैं बता देता हूँ आपको, नहीं पता है तो।
जी बिल्कुल, बताइए।
मैं बता देता पहली बार जो है भारतेंदु हरिश्चंद्र का आपने नाम सुना होगा।
हाँ सुना है।
सुना है ना? तो वो पहला व्यक्ति है जो 1871 में पहली बार एक किताब ट्रांसलेट किया जिसका नाम था मुद्रा राक्षस।
जी उनका नाम सुना है। जी। जी।
उसको हिंदी में ट्रांसलेट किया 1871 में, 1871 में।
जी।
वो नाटक की किताब थी। नाटक आप समझते हो ना?
हाँ नाटक, नाट्य।
इतिहा- इतिहास हाँ, इतिहास की किताब नहीं थी, नाटक की किताब थी। नाटक मतलब होता है कि आप कुछ किरदारों को चूज़ करते हो, कुछ किरदारों के आधार पर अपनी बातों को उसके कथानक से जो कहलाना चाहते हो, जो काल्पनिकता रखना चाहते हो, वो कहलवाते हो।
अच्छा नाटक। अच्छा। समझ गए, समझ गए बिल्कुल।
तो एक हाँ, हाँ, पहली बार एक किताब आई मुद्रा राक्षस जो 1871 में हिंदी में ट्रांसलेट हुई और क्यों ट्रांसलेट हुई?
जी।
क्योंकि ये पता चला था 1871 से पहले 1837 में कि जेम्स प्रिंसेप ने मौर्यंस का एक अभिलेख पढ़ लिया था।
जी। जी।
1837 में जब एक अभिलेख पढ़ा गया, ये पता चला कि भारत में मौर्यंस नाम का कोई साम्राज्य हुआ करता था।
हम्म हम्म।
तो उसके बाद से ब्राह्मणों ने एक नाटक लिखा, जैसे अभी एक दया प्रकाश ने एक नाटक लिखा है, चंद्रगुप्त को विकृत बता रहा है।
जी।
उसी तरह से एक नाटक लिखा उन लोगों ने और नाटक जो लिखा वो नाटक था, इतिहास की किताब नहीं थी।
जी जी। जी।
वो नाटक आया, चाणक्य का भी नाम नहीं आया, कौटिल्य नाम था उसमें, उस मुद्रा राक्षस में।
जी जी। हाँ कौटिल्य। जी बिल्कुल कौटिल्य।
हाँ, फिर ये उससे पहले भारत में कौटिल्य को कोई जानता तक नहीं था, ये बात याद रखिए आप।
जी। हाँ जी बिल्कुल।
जो कौटिल्य का अर्थशास्त्र की बात करते हैं आप कि कौटिल्य ने अर्थशास्त्र लिखी, वो 1905 में आई थी और 1905 में आई उसको जब ट्रांसलेट किया इंग्लिश में और हिंदी में जब उसको ट्रांसलेट करने की बात आई तो उसमें घालमेल कुछ हो गया।
जी।
फिर इन लोगों ने उन्नीस सौ बाईस में ट्रांसलेट करके और जो है 1922 में उसका संस्करण निकाला।
जी।
तो अर्थशास्त्र चाणक्य का पहली बार नाम भारत में 1905 से लेकर 1922 के बीच में उसको जाना गया कि हाँ भाई कोई अर्थशास्त्र नाम का लिखा था कौटिल्य, ये इन लोगों ने खुद बनाया, उससे पहले का कोई एविडेंस नहीं है।
जी। हम्म हम्म।
जो किताबें पिछले 100-150 सालों के अंदर बनाई गई, इसलिए बनाई गई क्योंकि मौर्यंस का अभिलेख पढ़ लिया गया। अगर मौर्यंस का अभिलेख नहीं पढ़ा जाता तो आपका चाणक्य भी कभी नहीं जन्म लेता कागज पे।
अच्छा। जी।
तो आप जिनका जन्म ही नहीं हुआ है, जिनका एविडेंस नहीं है, आप बताइए भारत में इतना महाप्रतापी अगर राजा था अशोक, चंद्रगुप्त, इनका नाम क्यों भुला दिया इन लोगों ने? आप बताएँ हमें।
अच्छा तो ये मतलब राजा ये थे ही नहीं, काल्पनिक है।
नहीं, काल्पनिक नहीं थे।
अच्छा, और
कि इनके एविडेंस तो ज़मीन से निकल रहे हैं ना। ये असली थे लेकिन इनको भुला क्यों दिया ब्राह्मणों ने?
मतलब
यही तो मैं पूछ रहा हूँ। मैं पूछ रहा हूँ कि अशोक को भुला दिए कि चलो वो बौद्ध सम्राट था, चंद्रगुप्त को क्यों भुला दिए थे ये?
जी।
चंद्रगुप्त का इतिहास ये क्यों ज़मीन में गाड़ रखे थे?
हम्म।
उसका भी तो तब पता चला ना जब ये अभिलेख पढ़ लिया इन लोगों ने, प्रिंसेप ने। तब ये लोग किताब लेके आ रहे हैं कि उसका गुरु चाणक्य था, अब वो विद्वान होने लगा चाणक्य।
हम्म।
अशोक का पता चला 1915 में, अगर 1915 में नहीं पता चलता, अशोक का उससे पहले पता चल जाता तो अशोक के पीछे भी ये लोग किसी चाणक्य और किसी कौटिल्य को खड़ा कर चुके होते।
हम्म। हम्म।
तो आप जो कह रहे थे उस समय से कि अ, भाई चाणक्य है, ये है, उनका तो ब्राह्मणों ने कभी इतिहास ही सामने नहीं आने दिया। वो तो अंग्रेज़ आए हैं, खोद के निकाले हैं, तब जाके चीज़ें बाहर आई हैं, तो वो तो छोड़ ही दीजिए। अब मूल मुद्दे पर आइए आपने।
तो चाणक्य चाणक्य काल्पनिक थे।
हाँ, चाणक्य अगर होते, काल्पनिक थे चाहे नहीं थे, वो एक अलग मुद्दा है। सवाल ये है कि अगर वो था, तो ब्राह्मणों ने उसको क्यों भुला दिया था, चाणक्य को?
अच्छा।
अगर वो था तो उसको क्यों भुला दिया था?
अच्छा, चाणक्य को बुला दिया।
हाँ, चाणक्य के पहली बार 1971 से पहले उसका नाम कोई क्यों नहीं जानता था? अगर वो ब्राह्मण था, इनका ऋषि-मुनि था, इतना बड़ा अर्थशास्त्र का ज्ञाता था, इतना जो है भारत को विश्व विजयी बना दिया था, तो उसको क्यों नहीं ये लोग हाइलाइटेड किए? इसको अंग्रेज़ आता है तब ये किताब एक देते हैं कि नहीं भाई, तुम मौर्य की जो खोज किए हो ना उसके गुरु हम ही लोग थे या चाणक्य हमारा नाम था। ये ला के दिए हैं ना, ब्राह्मण लोग बाद में।
हम्म हम्म।
तो यहाँ से आपकी वो पॉइंट गलत होती है, चाणक्य वाली।
कौन?
अब आगे बढ़िए नेक्स्ट पॉइंट पे कि भई आप जो कह रहे हैं कि शूद्रों को शूद्रों को तो इनने कभी पढ़ने का अधिकार नहीं दिया।
अच्छा।
वेद पढ़ने का अधिकार नहीं दिया ना ब्राह्मणों को। आप कह रहे हो कि आप शूद्र हो, आप किस मुँह से उनके पक्ष में आए हो, ब्राह्मणों के पक्ष में? ये बताओ पहले।
नहीं, मैं ब्राह्मणों के पक्ष में नहीं आ रहा हूँ। मैं केवल मैं तो मुझे जो मुझे जो हमें जो घेट हेट है, घृणा है, वो है जातिवाद से।
आज वही तो है। आपकी हेट जातिवाद से ही नहीं है, आपकी हेट जो है ना जातिवाद की जड़ जो है वो ब्राह्मणवाद भी तो है, उससे भी तो होनी चाहिए।
हम्म।
ज- जड़ कौन है?
नहीं, ब्राह्मण में देखो ऐसा नहीं है। अच्छा एक बात है, जो ब्राह्मणों के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने राष्ट्र के लिए काम किया है और शायद आज भी कहीं ना कहीं किसी स्तर पर कर रहे हैं, और इतिहास में भी कहीं ना कहीं कुछ कुछ लोग ऐसे होंगे जरूर।
हुँ। कौन कर रहे हैं? कौन लोग कर रहे हैं?
अच्छा चलो, मैं एक बहुत बहुत सारे क्रांतिकारी रहे, ऐसा नहीं ब्राह्मणों में बहुत सारे क्रांतिकारी रहे उनमें।
नहीं, नहीं, कौन-सी क्रांति से क्या उन्होंने क्या दे दिया देश को? कौन-सी क्रांति कर दी उन्होंने?
अच्छा।
हुँ।
अच्छा, एक क्रांतिकारी हुए हम्म, राम प्रसाद बिस्मिल, बहुत ज्यादा है वो।
हुँ, हुँ।
क्या नहीं दिया उन्होंने, क्या नहीं किया सब।
कौन-सी पार्टी से थे कौन-सी पार्टी से थे वो?
हम्म? जन्म तो उनका एक ब्राह्मण परिवार से था।
अरे! ब्राह्मण परिवार से था, मैं पूछ रहा हूँ पार्टी कौन से पार्टी से थे? आज भी तो बहुत सारे ब्राह्मण हैं ना अलग-अलग पार्टियों में, उन ब्राह्मणों को तो गाली पड़ रही है।
वो तो
जो कम्युनिस्ट में ब्राह्मण है, उसको तो राइट विंग वाला गाली दे रहा है, दिन-रात कह रहा है कि वामपंथी है, ये है, वो है, वो तो दिन-रात गाली दे रहा है।
हम्म
पार्टी भी तो आपको बतानी पड़ेगी ना, विचारधारा भी तो बतानी पड़ेगी ना।
हम्म हम्म,
केवल ब्राह्मण कह देने से थोड़े काम चलेगा।
अच्छा।
आप ये बताइए राम बिस्मिल थे या चंद्रशेखर आज़ाद का आप नाम लोगे, ये लोग कौन से पार्टी से थे?
और हम्म, पार्टी मतलब मुझे तो इतना नहीं पता इनके बारे में। पार्टी क्या, मैं तो ब्राह्मण, मुझे इतना पता ब्राह्मण थे।
नहीं, विचारधारा भी बतानी पड़ेगी। देखिए, ये यही तो आपकी ख़ास बात है। वो खड़ा होके लेफ्ट की तरफ भी रहे तो भी ब्राह्मण है आपका, आपके लिए बहुत अच्छा है।
हाँ खास। हाँ।
अ, दिन भर तो गाली देते रहो कि अब वामपंथी ने हमारा इतिहास बदल दिया, ये कर दिया, वो कर दिया।
हम्म हम्म
हैं जी?
हम्म। जी।
हुँ। अच्छा ये बताइए कि देश में जो शूद्र थे, उनके लिए इन लोगों ने क्या किया? जिन लोगों ने क्रांति की, देश में शूद्रों की हालत बदलने के लिए क्या किया?
क्या उन्होंने देश में सो देखो देखो देश
किससे आज़ादी दिलाई? इन लोगों ने क्रांति करके आज़ादी किस चीज़ से दिलवाई थी? ये पहले आप बताओ, क्लियर करो।
जो विदेशी गुलामी थी।
किस पे विदेशों की गुलामी थी?
भारतीयों पर।
भारतीयों में शूद्र नहीं आते हैं क्या?
बिल्कुल आते हैं, तो गुलाम तो वे भी थे।
आते हैं ना, तो शूद्रों पे गुलामी किसने की थी?
शूद्रों पे, अरे वो तो चाहे उसमें शूद्र हो या ब्राह्मण हो, कोई भी हो, वो तो सभी गुलाम थे।
शूद्रों को तो विदेशियों ने अधिकार दिया था। नहीं, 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 यही तो ख़ास बात है ना, अंग्रेज़ों ने तो शूद्रों को अधिकार दिया था। ये आपकी गुलामी थी ना।
नहीं, उन्होंने तो उन लोगों को अधिकार, उन्होंने उन लोगों को अधिकार दिया था जो कमजोर थे।
नहीं, नहीं, ये तो पड़ेगा, 1 मिनट कमज़ोर की बात नहीं है, भारत में शूद्र कितना परसेंट है, पहले ये बताओ?
हम्म, मुझे नहीं पता इस बारे में, आप बताओ।
हुँ, नहीं पता है आपको। आप अपने को शूद्र बता रहे हो, दलित बता रहे हो, अपना ही कोई भी डेटा नहीं पता है। आके यहाँ तारीफ़ ब्राह्मणों पे ब्राह्मणों किए जा रहे हो और झूठ बोल रहे हो कि आप दलित हो।
नहीं, मैं तारीफ किसी की नहीं कर रहा हूँ।
झूठ बोलने से आपको मुझे नहीं, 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 ये तो सबको दर्शक को भी दिख रहा होगा कि आप किसकी तारीफ़ कर रहे हो। देखो एक चीज़ आप क्लियर रखो पहले, चलो आप पॉइंट मैं क्लियर कर देता हूँ।
मैं तारीफ नहीं कर रहा किसी की। हम्म।
ये जितने भी क्रांति हुई आज़ादी होने के लिए, उनको महसूस हुआ कि हमारे ऊपर रुक जाइए मुझे बोलने दीजिए।
बिल्कुल। जी। जी।
उनको ये लगा कि उनके ऊपर कोई शासन कर रहा है, लेकिन उन लोगों को ये क्यों नहीं लगा कि इतने सालों से वो शूद्रों के ऊपर शासन कर रहे थे, ये क्यों नहीं लगा? आपको चवदार जो तालाब है, जहाँ पे बाबा साहब ने लोगों को ले जाकर पानी पीने का अधिकार जो अंग्रेज़ों ने दिया, जब सार्वजनिक तालाब पे पिए तो उनके ऊपर ल- लाठियों से बारिश की गई। ये जब अपने घरों में कोई घी से सामान बनाते थे, तो पूरा का पूरा जो आपके ब्राह्मण और क्षत्रिय हैं लाठी-डंडा लेके इनको मारने लगते थे। अरे ये अपने घर में घी खा रहा है, अपने पड़ोसी और अ, पार्टी दे रहा है घी में सामान बना के, तो आप लोगों को तकलीफ हो जाती थी, आपका धर्म भ्रष्ट होने लगता था। सावित्रीबाई फूले जब पहली महिला जब पढ़ने के लिए गईं, तो आपका धर्म भ्रष्ट होने लगा, हैं? आप गोबर मलमूत्र से उसके शरीर पे फेंक रहे हो, ये आपका धर्म था। तो इन लोगों को सावित्रीबाई फूले को अधि- कहाँ पढ़ी थी वो, किसने पढ़ाया? उनके हस्बैंड ने कहाँ पढ़ा? इनको हस्बैंड अंग्रेज़ों ने जो शिक्षा दी, उनके आधार पर ये शूद्रों ने पढ़ाई की है। तो ये जो व्यवस्था थी ना, जो अधिकार दिए विदेशियों ने इनको, आप जो क्रांति-क्रांति की बात कर रहे हो कि बहुत क्रांति कर दी, बहुत क्रांति कर दी, अरे उस क्रांति ठीक है क्रांति कर दी। यहाँ पे सवाल था कि अंग्रेज़ अगर भारत पे शासन कर रहे थे, तो आप किस पर शासन कर रहे थे? आप अगर कर रहे थे तो आपसे भी आज़ादी नहीं मिली है ना शूद्रों को, अभी आज़ादी बाकी है। ये पॉइंट कौन उठाएगा? आप आ गए हो यहाँ पे कि मैं दलित हूँ, दलित हूँ बन के, झूठ बोलते हुए भी आपको नहीं शर्म आ रही है। बोल रहे हो हालत नहीं सुधरे, अभी मैं न्यूज़पेपर दिखाना खोल कर शुरू कर दूँगा कि घोड़ी पर चढ़ने का अधिकार नहीं देते हैं। अभी जो है एक जो बालक था अ, छोटा-सा बालक था, उस बालक को जो है आप लोगों ने 25,000 रुपए का फाइन लगा दिया कि वो मंदिर में, ब्राह्मणों के मंदिर में कैसे घुस गया। ये आज़ादी कौन देगा ये? आज़ादी की बात कर रहे हो कि ब्राह्मण बड़े आज़ादी क्रांति कर दिए थे। ये कौन-सी क्रांति किए थे कि आज तक जो है अधिकार नहीं मिल पा रहा है? ये स्क्रीन, ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे? पढ़िए इस चीज़ को, पढ़ पा रहे हैं इसको? क्या लिखा हुआ है?
Karnataka family imposed rupee twenty five thousand fine after Dalit boy enters temple in Koppal.
Koppal. Hmm, अब बताइए क्या मतलब है इसका?
हम्म।
25,000 आप फाइन देते हो, एक दलित बच्चा जो है जब टेम्पल में घुस गया, ये कौन-सा आपने देश की आज़ादी दिलवाई है?
तो ये, हाँ,
जब आपको अंग्रेज़ चुभ रहे थे कि भाई वो भारतीयों को गुलाम बनाए थे, तो ये गुलामी नहीं है ये?
तो
कि कोई बच्चा टेम्पल में घुस रहा है, उस पर आप जो है वो कर रहे हो, तो इसी का तो विरोध है।
हाँ बिल्कुल गुलाम है। हाँ बिल्कुल।
फिर हम मुझसे पूछ रहे हो कि आप ब्राह्मणवाद का क्यों नहीं विरोध आप आप ये ब- अब अब मेन पॉइंट पर आते हैं अब।
हाँ तो ये विरोध होना चाहिए। सबको अधिकार होना चाहिए।
अब बताओ कि ये जो अ, फाइन लगाया, ये जो सिस्टम बनाया है फाइन का या जो दलितों के प्रवेश पर वंचित करने की जो बात करता है, ये कौन करता है?
जी। हाँ।
ब्राह्मण करता है या शूद्र करता है? कौन करता है ये?
हाँ ना, ये ब्राह्मण नहीं करते, शूद्र नहीं करते, ब्राह्मणों के अंदर जो कुछ लोग हैं, सभी ब्राह्मण नहीं करते।
क्या कौन? हाँ, तो करता है ना, तो ब्राह्मणों के अंदर कुछ हाँ, तो कुछ कर रहे हैं उसी का तो नाम ब्राह्मणवाद है ना?
हाँ।
ब्राह्मणवाद किसका नाम है?
हाँ।
ब्राह्मणवाद का मतलब कि जो उस वाद को फँसाया हुआ है। मनुस्मृति पढ़ा है कभी आपने?
पढ़ी है।
पढ़ा होगा ना मनुस्मृति? तो मनुस्मृति में क्या कहा गया है?
हम्म, बिल्कुल।
ब्राह्मण जो है उसको क्या अधिकार दिया गया है?
क्या अधिकार दिया गया बताओ?
उसको हर अच्छा ब्राह्मण को कोई अधिकार नहीं दिया गया है?
हम्म।
अच्छा मनुस्मृति आपकी नज़र में क्या है? पहले ये कन्फर्म करो आप। ठीक किताब है, खराब है, बेकार है, क्या है?
एक किताब है एक।
हाँ, किताब है तो मतलब क्या है? आपके नज़र में क्या है?
किताब है बस एक नजर में क्या होगा, नजरिया है अपना अपना, एक किताब है, अगर आपको गलत लग रही है तो देखो, अगर उस- कुछ पॉइंट से गलत है, उसके पॉइंट अगर गलत है।
मतलब खराब हाँ, क्या करना चाहिए? गलत अच्छा आप किसी को अच्छी भी लगती है क्या वो? नहीं, मैं पूछ रहा हूँ किसी को अच्छी भी लगती है क्या?
हाँ, किसी को किसी वो किसी को अच्छी भी लगती होगी और किसी को गलत भी लगती होगी, ठीक है।
किसको? किस- किसको अच्छी लगेगी?
जो उनको मानने वाले हैं उनको अच्छी लगेगी वो। जो उनको मानने, मैं ये नहीं कहता कौन लोग हैं, जो उनको मानने वाले हैं उनको अच्छी लगेगी, ठीक है।
मतलब कौन लोग मानने वाले हैं?
जो उसे फॉलो कर रहे हैं उन्हें अच्छी लगेगी, जो लेकिन जो उसे फॉलो नहीं कर रहे हैं, जिनका जो गलत लग रही है तो उन्हें गलत लगेगी।
यही तो हाँ, तो नहीं, नहीं, 1 Minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute.
जी।
मनुस्मृति में शूद्रों को पढ़ने का अधिकार है क्या?
नहीं है।
नहीं है ना? तो भारत में शूद्रों की संख्या कितनी है?
हम्म। ज्यादातर शूद्रों की संख्या है भारत में।
है ना? 80 से 85 परसेंट तो शूद्र ही हैं भारत में।
हम्म। हाँ बिल्कुल।
है ना? तो जब 80-85 परसेंट को मनुस्मृति है ही नहीं अच्छी उनके लिए, तो वो क्यों मानेंगे?
हम्म। हम्म।
अ, दूसरी बात इसमें सिर्फ़ अच्छी की बात नहीं है। एक होता है कि एक आप मानते हो, एक होता है एक हम मानते हैं।
हम्म हम्म,
अब क्या हो रहा है कि आपने अपना कुछ बना के हमारे ऊपर थोप दिया।
जी। जी।
मनुस्मृति का जो चैप्टर 8 है, उसमें साफ-साफ लिखा है कि वही काम के लिए अगर कोई जो पुरुष है, अगर एक अ, सवर्ण महिला या तथाकथित इनके जो अ, महिला है, उनके साथ अगर वो अ, संभोग करता है, तो उसको जो है उसका गला काट देना है, उसको मृत्यु दंड देना है।
हम्म हम्म, जी।
और वहीं पे ये बात लिखता है कि अगर ब्राह्मण जो है सु- किसी शूद्रा के साथ उसका रेप भी कर देता है, तो उसको जो है उसको दंड नहीं देना है।
जी जी। जी।
हाँ, तो इ- इ- सही व्यवस्था है ये। एक ही काम के लिए किसी को जीवन दान दिया जा रहा है और किसी को जो है उसको गला काटने की बात हो रही है। ये सही व्यवस्था है ये? ये किसको अच्छी लगेगी? अच्छी किसको लगेगी?
बिल्कुल गलत है।
गलत है ना?
किसी को नहीं लगेगी।
तो ये सबके लिए तो ये जिसको भी अच्छी लग रही है वो कौन लोग हैं?
बिल्कुल।
ये बताओ ना आपने कहा ना कि कुछ लोगों को अच्छी लग सकती है, बताओ ये किसको अच्छी लगेगी?
नहीं, मुझे ये नहीं पता, लेकिन कुछ लोग हैं जिनको अच्छी लगेगी जो मान रहे हो, क्योंकि भारत में कुछ लोग हैं अंदर जो मान।
ये क्यों? यही यही तो मैं बोल रहा हूँ ना, अगर जिनको अच्छी लग रही है, इस तरह की व्यवस्था आपको अच्छी लग रही है?
हाँ।
मैं पूछ रहा हूँ।
नहीं, मुझे अच्छी नहीं लगती बिल्कुल भी।
नहीं लग रही है ना? तो जब आपको अच्छी नहीं लग रही है, जिसको अच्छी लग रही है उसकी भावना क्या है?
जी।
ये तो समझो, वही तो ब्राह्मणवाद है कि वो अपनी सर्वे-सर्वा चाहता है ना।
हम्म। जी।
जब वो अपनी सर्वे-सर्वा चाहता है कि चाहता है कि हम वही क्राइम करें तो हमको फ़ायदा मिले और दूसरा करे तो भैया उसको जो हम मार दें, काट दें।
जी।
यही तो ब्राह्मणवाद है।
हम्म हम्म हम्म।
इसका मैं विरोध कर रहा हूँ तो आप मुझे बोल रहे हो कि ब्राह्मणवाद का विरोध नहीं करना चाहिए।
नहीं, ब्राह्मणवाद का विरोध नहीं, मैं तो मैं तो चाहता हूँ कि टोटल जातिवाद का विरोध हो।
हाँ। नहीं, जातिवाद कहाँ से आया है?
आप तो
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ ना ये थोपा किसने है समाज पे?
किसी ने भी थोपा हो, लेकिन मैं
आपको ये भी तो ऐसे कहाँ से जातिवाद खत्म हो जाएगा जब तक आप जड़ नहीं खोजोगे?
अच्छा, तो ऐसे तो और
जातिवाद की जड़ चलो आप मुझे बताओ चलो सब सारे मुद्दे छोड़ दो, आप मुझे बताओ जातिवाद आता कहाँ से है? यही मुझे क्लियर करो।
जातिवाद लोगों की सोच से आता है।
किसकी सोच से आता है?
सभी लोग आज लोग प्रत्येक आज छोटा हो, आज देखो कोई भी जात कोई भी जात
मतलब लोग लोग तो बहुत है ना। अच्छा अच्छा कब से हाँ, कोई भी जाति हो, आता है, सबके सब में से आता है, लेकिन सवाल ये है कि स्थापित कौन करता है?
सब में से सभी आज तो सभी स्थापित करने में लगे हुए हैं अपने आप को। रहो बताओ।
जातिवाद आज थोड़े आया हुआ है। मैं पूछ रहा हूँ आया कब से है जातिवाद? आस्थापित किसने किया है?
किसने क्या स्थापित? आप ब्राह्मण फिर ब्राह्मणों को कहेंगे।
हाँ, यही तो मैं पूछ रहा हूँ, आया कब से है? पहले ये क्लियर करो ना फिर हम बताएँगे ना कौन स्थापित किया है।
अच्छा, नहीं मुझे इधर इस बारे में नहीं पता।
जातिवाद कब से आया है?
कब से आया बताओ।
अच्छा, जब भारत भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उससे पहले जातिवाद था कि नहीं था?
बिल्कुल था उससे पहले।
उससे पहले था ना? अच्छा, बाबा साहब से पहले कितने दलित लोग पढ़े-लिखे थे?
बिल्कुल। शायद बहुत कम हो।
बहुत कम हो कि पढ़े ही लिखे ही नहीं थे, अधिकार ही नहीं था पढ़ने का।
हाँ बहुत।
बाबा साहब को तो खुद स्कूल से बाहर रख के पढ़ाया गया, विदेश में जाकर पढ़ के आए हैं वो।
हाँ हाँ बिल्कुल।
जब अधिकार नहीं था तो उस समय पावर में कौन था? ब्राह्मणिकल सिस्टम में पावर में कौन था?
हाँ वही थे।
कौन थे?
ब्राह्मण थे।
ब्राह्मण थे ना? तो जब ब्राह्मण थे, जो पावर में रहता है वो च- स्थापित करता है या जो कुछ कर ही नहीं सकता वो स्थापित करता है?
हम्म। जो पावर में होगा वो स्थापित करेगा।
हाँ, तो बस बात खत्म हो गई ना, वही तो मैं उस समय से कह रहा हूँ।
हम्म।
उसी को आप समझते नहीं हो, जब घुमा-फिरा के लाता हूँ तो फिर वही बात कहते हो कि हाँ जी, आप सही बोल रहे हो।
अच्छा।
अरे जब ब्राह्मण ही वर्चस्व में था तो वही ना स्थापित करेगा।
हम्म हम्म।
अच्छा, ब्राह्मण जो है वो किसमें शादी करता है?
हम्म हम्म, ब्राह्मण में।
अच्छा, शूद्र से क्यों नहीं शादी करता है वो?
आज तो स्वतंत्र है, कोई भी कहीं भी शादी कर सकता है।
नहीं, स्वतंत्र है, लेकिन वो कुंडली-वुंडली क्यों देखता है?
हाँ।
वो कुंडली गोत्र क्यों देखता है?
वो तो जो अरेंज मैरिज कर रहे हैं उन पे डिपेंड करता है। हम्म।
कितने परसेंट ब्राह्मणों ने शादी की है एससी, एसटी, ओबीसी से?
अच्छा, ये शूद्र कब कर रहे हैं फिर उन्होंने अभी इतनी ये।
नहीं, शूद्र तो बिल्कुल स्वतंत्र है, शूद्रों ने तो शुरुआत की थी। शूद्रों ने तो शुरुआत की थी।
हाँ, ये जातिवाद इतनी जातिवाद।
बाबा साहब ने खुद 1 मिनट 1 मिनट बाबा साहब ने खुद श- शादी की थी। एक ब्राह्मणी से शादी करके उन्होंने ये मैसेज दिया था लोगों को कि इंटर इंटरकास्ट मैरिज करना चाहिए।
हाँ। हम्म
लोगों ने कर रहे हैं, ये लोग तो स्वीकार कर रहे हैं, वो क्यों नहीं कर रहा है?
हम्म हम्म हम्म
वो क्यों बोलता है कि जब अगर कोई शूद्रा के अ, से हम शादी कर लेंगे तो विलोम हो जाएगा। उम, यही तो चीज़ मनुस्मृति में लिखा है उसने, कि अगर जो है अ, उसका पूरा गीता जो है, गीता इसी बात का विरोध कर रही है कि वर्ण संकर औलादें पैदा हो जाएँगी, दूसरे वर्ण में मैं शादी करूँगा तो वर्ण संकर औलादें पैदा हो जाएँगी।
हम्म हम्म
वही बात तो अर्जुन कह रहा है जिसका निदान कर रहा है कृष्ण कि नहीं, नहीं, नहीं देखो ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी, तुमको युद्ध करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पूरा गीता ही इसी बात से भरा पड़ा हुआ है कि भैया वर्ण संकर औलादें ना पैदा हो जाएँ।
हम्म हम्म
तो आपने 2 बातें कही थी ब्राह्मणवाद का विरोध, उसका जवाब दे चुका हूँ कि ब्राह्मणवाद का क्यों विरोध?
हम्म,
अब ईश्वर पे मैं आ रहा हूँ।
जी।
जहाँ पे ईश्वर आपका जो है हाँ, जहाँ पे ईश्वर जो है आपका गीता में ये बात कह रहा है, सपोर्ट कर रहा है कि हाँ, इंटरकास्ट जो है मैरिज या वर्ण व्यवस्था बनी रहनी चाहिए।
हाँ जी, ईश्वर के बारे क्या?
वो खुद बोल रहा है कि मैं ही वर्ण को जन्म दिया हूँ, वो ये बात कह रहा है।
हम्म।
और अर्जुन कह रहा है कि जब लड़ाई करेंगे, जो औरतें विधवा हो जाएँगी, तो ये दूसरे वर्णों में शादी इ- बच्चे पैदा करेंगी तो वर्ण संकर औलादें होंगी।
हम्म।
ये बात कह रहा है।
अच्छा, वर्ण वर्ण क्या वर्ण क्या था?
उसकी दिक- हाँ, तो आप कास्टिज़्म कैसे क- 1 मिनट आप कास्टिज़्म खत्म कैसे करोगे? जब आपका जो गीता है क्या है?
अच्छा, वर्ण क्या था?
आप बताओ ना हमें।
नहीं, ये वर्ण आप कहोगे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, हाँ?
अ, नहीं आप हमें बता दो ना क्या है फिर? हम लोग उसी हिसाब से देखेंगे।
वर्ण ये देखो, एक एक टाइम था, अब से कुछ सा- उस- कुछ टाइम पहले जो युद्ध होते थे उस समय तलवारों से, भालों से, इनसे युद्ध होते थे। अगर आज आप तलवारों से एक तरफ सेना खड़ी है, दूसरी पे आज के आधुनिक हथियार लेके, और एक सेना खड़ी है ये तलवार भाले ये लेके, तो क्या दोनों बराबरी कर पाएंगे? वर्तमान स्थिति होती है उस समय पे।
मैंने पूछा आपका मैंने आप मुद्दे से भटक गए मुद्दे से आप भटक गए, आपको वर्ण बताना था।
मेरी बात सुनो सुनो। मैं बिल्कुल वही बिल्कुल मैं वही आ रहा हूँ। वर्ण, केवल वर्ण व्यवस्था यही तो थी कि मस्तिष्क से ब्राह्मण कहलाया गया।
हुँ, जाति। हुँ।
ब्राह्मण का मतलब क्या होता था? भ्रम करने वाला।
इससे क्या हो जाएगा?
ब्राह्मण क्या था कि ऊपरी हिस्सा जो था वो ब्राह्मण कहलाया प्रत्येक।
कौन से किताब से क- कौन से किताब से आप बता रहे हो?
हम्म
पहले ये बताओ कौन से किताब से बता रहे हो?
ये ऋग, ये ऋग्वेद ये ऋग्वेद में भी है।
आप वेद से हाँ, तो ऋग्वेद में खोलो तो थोड़ा-सा 10वाँ मंडल का क्या लिखा हुआ है वहाँ पे?
हाँ। हाँ जी।
बताओ, बताओ क्या लिखा?
हम्म हम्म, क्या लिखा हुआ बताओ। नहीं, मुझे नहीं पता, मैं बता रहा हूँ जो गी- मैं गीता में बता रहा हूँ।
हाँ, मैं अच्छा गीता में बताओगे, चलो गीता में ही बता दो।
हम्म।
पहले ऋग्वेद का बता देता हूँ मैं। ऋग्वेद का जो 10वाँ मंडल है उसका 92 सूक्त का जो 12वाँ जो मंत्र है, उसमें या 10वाँ मंत्र है, उसमें साफ-साफ ये बात लिखी हुई है कि ब्रह्मा के मुँह से ब्राह्मण पैदा हुआ है, शोल्डर से क्षत्रिय पैदा हुआ है और जाँघों से जो है वैश्य पैदा हुआ है, पैर से जो है शूद्र पैदा हुआ है।
जी। हाँ।
वो खुद ही कास्टिज़्म की बात कर रहा है।
जी।
4 भाग से बाँट दिया।
जी।
हुँ, अब गीता में बताओ आप गीता में क्या दिखाना चाहते हो?
हम्म हम्म।
उसका भी हम दिखा देते हैं।
अच्छा, गीता इसे इसका ये महत्व देखो, लिखा हुआ क्या है, समझा हुआ क्या है, इस ये दोनों में अंतर हो जाता है।
आप आप बताओ वो बताओ, वो चैप्टर बताओ कौन से से आप उदाहरण दोगे?
हाँ, मुझे ढूंढ रहा हूँ, मैं भूल गया, शायद मैंने पढ़ा था, मुझे मिल नहीं रहा। लेकिन यही कहा था कि जो मुख से मुख से जो होगा, मुख से वो ब्राह्मण होगा।
हुँ।
बाहुबल से जो होगा वो क्षत्रिय कहलाएगा। पेट में जो पेट का भरण पोषण करने वाला होगा, कमाने वाला होगा, व्यापार करने वाला होगा, व्यापारी कहलाएगा, वैश्य कहलाएगा। ठीक। उससे नीचे का हिस्सा जो पैदा होगा वो शूद्र। अच्छा, चरण को किस नाभि से नीचे का जो हिस्सा है वो शूद्र कहलाया सभी का। नाभि से नीचे का हिस्सा शूद्र कहलाया, है ना?
वैस- वैसे तो शूद्र है, है ना?
ठीक है, शूद्र है, लेकिन सभी बिरादरी में सभी सभी के पैर पैर क्यों छुए जाते हैं फिर?
नहीं, नहीं, मैं पूछ रहा हूँ मैं पूछ रहा हूँ मैं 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 पूछ रहा हूँ कि वै- वैश्य शूद्र है?
हम्म। नहीं, वैसे शूद्र नहीं है।
क्या है फिर? वो तो नाभि से नाभि के नीचे वो पैदा होता है ना?
वैसे हाँ, वैश्य एक वैसे वैश्य कहलाएगा जो व्यापार करेगा पेट के लिए, जो ये जो कार्य का जो काम काज करेगा, पेट के लिए कार्य करेगा, वो व्यापारी या वैश्य कहलाया। ठीक है, उस समय उस समय की स्थिति के अनुसार शूद्र जो नाभि से नीचे जो पैदा हुआ वो सभी शूद्र है।
तो कृष्ण तो खुद ही नहीं, नहीं, मैं 1 minute 1 minute 1 minute 1 minute 1 minute गीत अ, ये कृष्ण कौन से वर्ण से था?
हाँ।
हुँ।
अच्छा, पहले अभी इसी पे आ जाए ना अभी। और उसमें क्या है, महाभारत के महाभारत महाभारत में जो व्यास जी ने कहा था कि जन्म न जायते शूद्रा।
हाँ, वो भी देख लेंगे ना वो
हम्म।
आप ना 4-5 मुद्दा चेंज कर दिए, सारी बातें सुनूँगा मैं। मैं आपने कहा पहले ऋग्वेद का, मैंने ऋग्वेद का माँगा नहीं दिया आपने, मुझे बताना पड़ा। गीता का आपने कहा, मैं गीता का वेट कर रहा हूँ। अब तुरंत गीता से आप महाभारत पर स्विच कर गए। अब इसके बाद से फिर कहीं और स्विच करेंगे। एक काम करते हैं ना, एक-एक करके भाग ट्रेन थोड़े भागी जा रही है। एक-एक करके चीज़ों को देखते हैं ना। तो पहले जो गीता की बात हो रही थी, उसी को आप दिखा दो और जो आप महाभारत की आप बात कर रहे हो व्यास की, उसका तो कोई सबूत ही नहीं है ना। अब जब आप व्यास की बात करोगे तो मैं फिर व्यास स्मृति खोल के दिखाऊँगा। व्यास स्मृति में वो सीधे-सीधे कृष्ण को तो कहता है कि इससे बात कर लो, ग्वालों से बात कर लो, तो भई मुँह जो है सूरज की तरफ देखो, नहा-धोवा के घर में प्रवेश करो, ये तो अछूत से भी नीचे है, ऐसी बातें करता है। तो इसीलिए बेहतर होगा ना कि पहले आप जो है ना गीता में आप बोल रहे हो कि वर्ण क्या आप बता रहे थे ना, वर्ण पहले क्लियर करो, वर्ण क्या है?
वर्ण केवल एक वर- वर्ण कुछ नहीं है, जातिवाद नहीं है वर्ण, ये एक व्यवस्था थी उस समय की जो
हुँ। हुँ, क्या है? उसमें शूद्र को क्या अधिकार था? चारों के अधिकार थोड़ा बताओ तो आप मुझे।
हम्म, शूद्र को अधिकार नहीं था, शूद्र केवल वो थे, शूद्र सभी थे उस समय पे, और आज भी शूद्र सभी हैं।
अच्छा, सभी लोग शूद्र 1 मिनट कै कैसे सभी लोग शूद्र थे?
क्योंकि शूद्र, हाँ, आपने आपने खुद बताया ना कि पैरों से जो, पैरों से नाभि से नीचे जो पैरों का हिस्सा है उससे ब्रह्मा के शूद्र पैदा हुए।
हुँ।
इस प्रति इस धरती पे जितने भी मानस हैं सभी की उत्पत्ति जो है पैरों से नीचे हुई है, यानी नी- नाभि से नीचे वाले हिस्से से हुई है।
अच्छा।
तो इस दुनिया में जितने भी हैं सभी शूद्र हैं, चाहे वो कोई।
अच्छा, अच्छा। मतलब आप आप ये बताना चाहते हो कि आपके जो धर्म ग्रंथ जिन लोगों ने लिखा है, उनको आप जो बता रहे हो ये बात नहीं पता थी। हैं जी?
बिल्कुल।
अच्छा, उनको ये बात नहीं पता थी। आपको ये ज्ञान कहाँ से मिला है <chuckles> जो आप बता रहे हो यहाँ पे? हैं जी?
इन्हीं में से, इन्हीं वेदों में से मिला है ज्ञान।
इ- आप लोग कहाँ से ज्ञान ये लेके आते हो? अपने जो धार्मिक किताब हैं, उससे भी आप लोग 4 कदम ये आगे बढ़ के कहाँ से लेके कहाँ से आते हो?
हाँ ये बिल्कुल।
कुछ भी जो जो मन में आए ये पढ़ो तो थोड़ा-सा मुझे, ये जो है 90 नंबर श्लोक है, इसमें पढ़ो तो इसमें क्या लिखा हुआ है?
आपने क्योंकि हाँ, पशुओं की रक्षा करना, दान देना, यज्ञ करना, पढ़ना, रोजगार, शूद्र पर रुपया देना और कृषि करना, ये वैश्यों के कर्म है। ठीक है।
है ना? है ना?
हाँ बिल्कुल।
हाँ, अब बताओ। हाँ, अब आगे पढ़ो उसके उसके आगे पढ़ो।
हम्म, ब्रह्मा ने उपयुक्त तीनों वर्णों का गुण अनुवाद करते हुए सेवा करना एक ही कर्म शूद्रों के लिए निश्चित किया। ठीक है।
हाँ, मिल गया ना आपको? ए, मिल गया कि नहीं मिल गया?
हम्म हम्म हम्म
तो ये ये शूद्र के लिए एकमात्र कर्म क्या है कि ऊपर के 3 वर्णों की सेवा करना, है ना?
हम्म, हाँ।
तो ऊपर के 3 वर्ण जो हैं शूद्र हुए हैं, तो शूद्र फिर सेवा किसकी करेगा?
हम्म।
आप जो कहानी अभी यहाँ पे सब लोगों के सामने जो झूठ बोल रहे थे कि भई सब लोग जो है नाभि के नीचे से पैदा नहीं, नहीं रुक जाओ पहले मुझे बोलने दो।
देखो,
आपने कहा कि नाभि के नीचे से ही सब लोग जो है पैदा होते हैं, तो भाई साहब ये जो बोल रहा है कि ब्रह्मा ने उपयुक्त तीनों वर्णों का गुणवाद का सेवा करना ही शूद्र का कर्म है।
बिल्कुल, बोलिए बोलिए बोलिए। हाँ।
जब चारों के चारों शूद्र हैं तो सेवा किसकी कर रहे हैं?
हम्म।
ऊपर के 3 वर्ण कौन हुए फिर? जब सब शूद्र हैं तो?
अच्छा।
और ये क्या लिखा हुआ है? न 92 थोड़ा पढ़ो तो 92 में क्या लिखा हुआ है?
हाँ, 92 नाभि से ऊपर पुरुष अत्यंत पवित्र माना गया है, उसमें भी सभी अंगों से पवित्र ब्रह्मा जी ने मुख को ही माना है।
हाँ, अब मुख से कौन पैदा हुआ बताया गया है?
ठीक है। हाँ, कौन पैदा हुआ मुख से?
मुख से ब्राह्म- ब्राह्मण पैदा हुआ बताया गया है ना? और शोल्डर से जो है क्षत्रिय बताया गया है ना, ये तो ऋग्वेद कह रहा है, यही तो आपका गीता कह रहा है, यही तो आपकी मनुस्मृति कह रही है।
बिल्कुल। क्षत्रिय। तो
तो यहाँ तो ये खुद बोल दिया ना कि जो मुँह से पैदा हुआ है उसी को ब्रह्मा जी ने सबसे पवित्र माना है।
हाँ,
और नीचे जो बता दिया ना इसने कि शूद्र जो है, 1 मिनट रुक जाओ आप, यहाँ सबको विज़िबल है।
इसका देखो ना। हम्म।
और ये जो शूद्र है, इसमें बोल दिया ना इनने कि शूद्र जो है इसका एकमात्र कर्म जो है वो सेवा करना है, ऊपर के 3 वर्णों की।
हम्म,
अब बताओ ऊपर के इसके 3 वर्ण कौन-कौन है?
जी।
शूद्र से ऊपर के 3 वर्ण कौन है? ये बताओ पहले मुझे।
हाँ वही है तीनों। ब्राह्मण, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य।
कौन है? हुँ। शूद्र।
हम्म हम्म वही है।
हाँ, तो आप शूद्र हो ना?
हाँ हाँ।
आप तो आपका काम क्या है कि आप जो है तीनों वर्णों की सेवा करो, यही आपका काम है। ये ब्रह्मा आपको देके गया है?
नहीं बिल्कुल नहीं।
नहीं देके गया है ना?
नहीं बिल्कुल नहीं मानेंगे हम तो। ये आप।
हाँ, तो नहीं मानेंगे बस यही तो बात है ना, यही तो मैं उस समय से समझा रहा हूँ।
हम्म।
इसीलिए हम ब्राह्मणवाद का विरोध करते हैं कि बेटा तुम ये जो जितनी चीज़ें हम पर थोप के गए हो, हम नहीं मानने वाले, यही तो विरोध है।
हाँ, देखो। हम्म हम्म।
फिर आपका मुझसे क्या विरोध हो रहा था उस समय से, ये बताओ पहले?
ये विरोध हो रहा है, जातिवाद को बढ़ावा दे रहे हो आप।
अच्छा, हम दे रहे हैं बढ़ावा? ये ये जो लिखा हुआ है ये बढ़ावा नहीं दे रहा?
हम्म। इन चीजों को खत्म करो ना।
हम खत्म करें इन चीज़ों को?
हम्म। बिल्कुल, जो अगर देखो सबके अपने अपने।
हाँ, हमने थोप रखा है क्या? हमने ये थोप रखा है क्या ये पब्लिक पे?
नहीं, जो गलत है उसे, जो गलत है ना आप उसे बताओ।
ये थोपा किसने है ये थोपा किसने है पहले? ये व्यवस्था थोपा किसने है समाज पे?
ये ये किसी को नहीं पता किसने।
ये आपने एक्सेप्ट किया है कि ब्राह्मणों ने थोपी है? ये आपने एक्सेप्ट भी किया है कि ब्राह्मणों का वर्चस्व था उसी ने थोपा है, किया है ना?
जी।
तो ये आपने कितने ब्राह्मण चैनल पर कितने शंकराचार्यों को जाकर कहा कि भई तुम जो है ये व्य- व्यवस्था खत्म करो ये सब, हमें नहीं चाहिए तुम्हारी चीज़ें।
हम्म हम्म।
एक भी शंकराचार्य के चैनल पर गए थे कहने के लिए?
हम्म, बिल्कुल। एक दिन जाएँगे जरूर पर।
हाँ, तो उससे पहले आप मेरे पास आ गए, जो इसको खत्म करने की बात कर रहा है कि भई तुम लोग क्यों ये बात कर रहे हो?
हाँ। हम्म।
हैं जी?
हम्म।
चलिए, यही बस इतना ही सुनना था आपसे। तो दोस्तों ये थी हकीकत इनकी, ये जो महोदय हैं इन लोगों के अंदर ये ये थे ब्राह्मण ही, शूद्र बन के पहुँच आए थे। आज तक किसी ब्राह्मण इनके हिम्मत नहीं है जातिवाद खत्म करने की बात कर रहे थे। आज तक किसी ब्राह्मण के पास नहीं गए कहने के लिए कि भैया तुम लोगों ने व्यवस्था क्यों थोपी। और जो लोग इस लड़ाई के मुहिम पर हैं कि भैया ये क्यों जो व्यवस्था बनी हुई है हम लोग इसको खत्म करने की, उसको समझाने पहुँचा है कि हम लोग जातिवाद खड़े किए हुए हैं। ये है इनकी असलियत। तो मेरे ख्याल से आप जो भी थे जाकर एक बार ध्यान से जो है इस सेशन को देखिए, समझिए, नहीं जानते हैं तो समझने की कोशिश कीजिए कि चक्कर क्या है और कहाँ पे आप फंसे हुए हैं, कहाँ से निकलना है और किसको जाके समझाने की ज़रूरत है, ठीक है ना? ये पहले डिसाइड कीजिए समझाने की किसको ज़रूरत है।